हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Giri for technical में। दोस्तों, आज ये जो मैच होने वाला है ICC men's ODI cricket world cup दसवां मैच जो खेला जाएगा Australia team versus South Africa के बीच आज दोपहर दो बजे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपको इस मैच के बारे में बिल्कुल सटीक जानकारी चाहिए, बिल्कुल पक्की इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट ज़रूर देखना, क्योंकि दोस्तों जो जानकारी मैं आपको देने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से, जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूं ये जानकारी लेकर के आप Dream11 पर एक बेहतरीन टीम बना के अच्छा खासा अमाउंट विन कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना, तभी आपको जानकारी समझ में आएगी और आप एक बेहतरीन टीम बना के आज के इस मैच में लगा के अच्छा खासा अमाउंट विन कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको इस मैच के बारे में बिल्कुल सटीक जानकारी देते हैं। दोस्तों आगे जो जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूं, इस जानकारी को बिल्कुल ध्यान से सुने और समझें, जो मैं आपको आगे वीडियो बताने वाला हूं। आगे के वीडियो बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे, तभी आपको ये जानकारी समझ में आएगी। और आज के इस मैच के लिए Dream11 की सबसे बेस्ट टीम, बिल्कुल परफेक्ट टीम बना पाएंगे और आज के इस मैच में Dream11 पर अच्छा खासा अमाउंट विन कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे आपको जानकारी देते हैं। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया की टीम और साउथ अफ्रीका की टीम अभी जो रिसेंट में फाइव ओडीआई मैच खेले हैं उसका डाटा यहाँ पे दिखा रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम पिछले फाइव मैच खेले हैं, फाइव मैच में से केवल ऑस्ट्रेलिया की टीम एक मैच को विन कर पाई है, ठीक है। और लास्ट का जो मैच भी है वो ऑस्ट्रेलिया की टीम हार के आ रही है, ठीक है। और दोस्तों वहीं आप देख सकते हैं साउथ अफ्रीका की टीम जो रिसेंट में फाइव मैच खेले हैं, फाइव मैच में से चार मैच को विन करके आ रही है। दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिख रही है, तो इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज के मैच में कौन सी टीम अच्छा परफॉर्म कर सकती है, ठीक है। तो दोस्तों चलिए और आगे आपको बताते हैं। दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं Australia Vs South Africa के बीच जो अभी 2023 में रिसेंट में ओडीआई मैच हुए हैं उसका डाटा यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं 7 सितंबर 2023 को Australia Vs South Africa के बीच ये मैच हुआ था, जिसमें साउथ अफ्रीका की टीम 222 रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी, ठीक है। और वहीं ऑस्ट्रेलिया की टीम 225 रन बना के सात विकेट के नुकसान पर 225 रन बना के इस मैच को विन कर ली थी, ठीक है। और 9 सितंबर 2023 को ये मैच हुआ था ऑस्ट्रेलिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच, जिसमें ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करते हुए तीन सौ बानवे रन बनाई आठ विकेट के नुकसान पर, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और वहीं साउथ अफ्रीका की टीम 10 विकेट खो करके ऑल आउट होकर के केवल दो सौ उनहत्तर रन बना पाई, इस मैच को हार गई थी। और दोस्तों फिर 12 सितंबर 2023 को ये मैच हुआ। साउथ अफ्रीका की टीम जो है कि पहले बैटिंग करते हुए तीन सौ अड़तीस रन बनाई केवल छः विकेट के नुकसान पर, ठीक है। 50 ओवर में केवल छः विकेट के नुकसान पर तीन सौ अड़तीस रन बनाई और ऑस्ट्रेलिया की टीम 227 रन बना के ऑल आउट हो गई। साउथ अफ्रीका की टीम जो है कि विन कर ली। और फिर से 15 सितंबर 2023 को ये मैच हुआ ऑस्ट्रेलिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच, जिसमें साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग की, पहले बैटिंग करते हुए 50 ओवर में केवल फाइव विकेट खो करके 416 रन बनाई और वहीं दो सौ बावन रन बना के ऑस्ट्रेलिया की टीम ऑल आउट हो गई। और फिर से 17 सितंबर 2023 को ऑस्ट्रेलिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का मैच हुआ और फिर से साउथ अफ्रीका की टीम जो है कि पहले बैटिंग करते हुए 315 रन बनाई 9 विकेट के नुकसान पर, 50 ओवर में 9 विकेट खो करके 315 रन बनाई और फिर ऑस्ट्रेलिया की टीम एक सौ तिरानवे रन बना के ऑल आउट हो गई चौंतीस ओवर में। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं साउथ अफ्रीका की टीम जो है कि अभी रिसेंट में जो तीन मैच विन किए हैं, ठीक है, 2023 में तीन बार ऑस्ट्रेलिया की टीम को हराई है। दोस्तों एक बात मैं और आपको बता दूं कि ऑस्ट्रेलिया की टीम को भी आप इतना कमज़ोर मत समझना, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की टीम फिर से एक बार वापसी करना चाहेगी, पूरी कोशिश करेगी कि इस मैच को ऑस्ट्रेलिया की टीम विन करे, ठीक है। तो इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता। तो देखते हैं आज की इस मैच में क्या होने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप अपना बैलेंस टीम बनाना, ठीक है। साउथ अफ्रीका के टीम की तरफ से आपको केवल छः प्लेयर लेने हैं और ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से पाँच प्लेयर, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको आज के इस मैच के लिए अपना Dream11 की टीम बनाना है। तो दोस्तों अब आपको लास्ट में एक बात बताना चाहूँगा कि अगर आपको इस मैच की Dream11 की फाइनल टीम चाहिए तो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे दूंगा, Dream11 की टीम अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर करूंगा। अगर अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो लिंक पे क्लिक करके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रखना।